जय श्री राम प्रेमी भक्तों, एक ऐसा कार्य है जो संसार के सभी क्लेशों का नाश कर देता है, क्योंकि संसार में क्लेशों की कोई कमी नहीं है। तो हम जो बताने जा रहे हैं वह ऐसा कार्य है जो आपके या संसार के जितने भी क्लेश हैं सबको वह दूर कर देगा। आप ध्यान से सुने। जो श्रद्धा रूपी धन से हीन है, संतों की संगत से दूर रहते हैं और जिन्हें भगवान के मिलने एवं दर्शन करने की उत्कटता नहीं है, वे लोग राम भक्ति के रहस्य को नहीं जान सकते। संत महात्मा सभी कालों और सभी देशों में रहते हैं, मगर भाग्यहीन लोग अपने अभिमान के वशीभूत होकर सत्संग से लाभ नहीं उठा सकते। एक रामायण में दोहा लिखा है, सुन समझें जन मुदित मन, मज्जे अति अनुराग, लहे चार फल अछत तन, साधु समाज प्रयाग। भक्तों, एक दोहा और भी है आगे, जो जानव सत्संग प्रभाव, लोकहु वेद न आन उपाऊ, बिनु सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिन सुलभ न सोई। मज्जन फल पेखिए तत्काला, काक होए पिक वकऊ मराला। इसका भावार्थ यह है कि तीर्थों का राजा प्रयागराज को माना जाता है, मगर सच्चा तीर्थराज तो संत समाज है, जिसमें नहाने का फल तत्काल मिल जाता है। कोए के स्वभाव वाला मनुष्य कोयल और बगुले के स्वभाव वाला मनुष्य हंस बन जाता है। राम भक्ति का तो वही अधिकारी है जिसे संतों की संगति प्यारी है। आगे भक्तों क्या कहा है यह भी आप ध्यान से समझना। राम भक्ति के ते अधिकारी जिनको सत्संगत अति प्यारी, भक्ति स्वतंत्र सकल सुख खानी, बिन सत्संग न पावह प्राणी। भगति तात अनुपम सुख मूला, मिलहे जो संत होए अनुकूला। भक्ति सब सुखों और गुणों का खजाना है। भक्ति जप तप पूजा पाठ हवन यज्ञ तीर्थ व्रत आदि के अधीन नहीं है। भक्ति अनुपम तथा स्वतंत्र है, किंतु भक्ति तभी मिलती है जब संत मिल जाए और अनुकूल होकर भक्ति का उपदेश दें, जिस पर भगवान की परम कृपा होती है। जिसको भगवान अपनी भक्ति देना चाहते हैं उसी को संतों का दर्शन होता है।
संतों के मिलने से भक्ति मिलती है और भक्ति में लगने से संसार के सभी क्लेशों का नाश हो जाता है। तो भक्तों, अगर आपने अपने क्लेशों का नाश करना है, अपने किसी भी तरह के जो क्लेश हैं उनको हमेशा के लिए सब समाप्त करना है तो आपको भक्ति करनी होगी और भक्ति के लिए आपको संतों का सानिध्य करना पड़ेगा। तो आशा करते हैं कि आप संतों का संग करेंगे और भक्ति करेंगे ताकि आपके जो क्लेश क्लेश हैं हमेशा हमेशा के लिए, अनंत काल के लिए समाप्त हो जाते हैं। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।